भीषण गर्मी में मेरा hibiscus लगातार गजब की flowering कर रहा है दोस्तों। कौन कौन सी tips को मैं follow करती हूँ आज आपके संग शेयर करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है मैं कोई भी आपको जादुई लिक्विड फर्टिलाइज़र बताने वाली नहीं हूँ, बल्कि गार्डनिंग से रिलेटेड छोटी छोटी सी tips होती हैं जिनको कि आप आदत में डाल लोगे follow करने की, तो आपके प्लांट में भी ऐसे ही flowering होगी। दोस्तों, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's Creative Garden. यहाँ पर जो था एक hibiscus ने अपनी पत्तियाँ पीली कर दी, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें जो था पूरे एक दिन पानी डालना मैं भूल गई, तो उसने जो था नाराज़गी जाहिर कर दी हमसे। तो पहली चीज़ ये है कि देखिए मेरे सभी hibiscus के प्लांट हैं, कम से कम ये कुछ कुछ प्लांट्स ट्वेल्व इंचेस के गमले में लगे हैं, कुछ जो हैं फोर्टीन इंचेस के गमले में लगे हैं। और आप इनकी स्टेम्प देखिए काफ़ी मोटी है, मतलब ये मैच्योर प्लांट्स हैं। ये जो जो है चार साल के पुराने हो गए हैं। तो जितनी भी वैरायटी के hibiscus हैं सभी में लगातार कलियां आ ही रही हैं फ्रेंड्स। तो ये ध्यान रखिए कि hibiscus जो है परमानेंट प्लांट है, तो उसको बहुत छोटे गमले में मत लगाइए। ये वाला देखिए अभी मैंने नर्सरी से ख़रीदा था, आपके संग शेयर भी किया था, ये भी फ्लावर्स लगातार तब से दे रहा है हमको। तो और ये अगर आप नर्सरी से भी कोई प्लांट ख़रीद करके लाते हो, एक फुट का भी लाते हो जिसमें कलियां और फूल हैं, तो एटलीस्ट आप सेवन इंचेस या उससे बड़े गमले में लगाओ। एक बार आप उसको लगा लोगे तो कम से कम दोस्तों पूरे दो साल वो उसमें आराम से चल जाता है, क्योंकि hibiscus जो है वो थोड़ा बहुत रूट बाउंडिंग सह लेता है, उसको अच्छा लगता है। लेकिन अब ये मत समझ लेना कि फिर बहुत समय तक, थोड़े समय तक के लिए, मतलब एक दो साल खूब आराम से, दो साल तो खूब आराम से चल जाता है। तीसरे साल प्लांट खुद बता देता है कि मेरी रूट बाउंडिंग हो रही है, मुझे चेंज करिए, गमला चेंज करिए। तो ये है। दूसरी चीज़ ये है दोस्तों कि ये मेरा ग्रीन नेट के नीचे रखा हुआ है, जहाँ पर इसको सुबह सात बजे से लेकर के शाम के पाँच बजे तक ग्रीन नेट के नीचे की धूप लगती है। अभी भी हम जहाँ बैठे हुए हैं देखिए धूप है, लेकिन ग्रीन नेट के नीचे हम बैठे हुए हैं। तो प्लांट को जो है फिफ्टी परसेंट जो होता है शेड वाला ग्रीन नेट है, तो इसमें धूप लगती रहती है और प्लांट की ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है। तीसरी चीज़ दोस्तों ये है कि इसकी मिट्टी को आपको मॉइस्ट रखना है। गमले का ड्रेनेज अच्छा बनाए रखिए, मिट्टी को मॉइस्ट रखिए, उससे दोस्तों प्लांट में फ्लावर्स ज़्यादा अच्छे से होते हैं। अगर मिट्टी देखिए ड्राई सी हो जाएगी तो जो फूल हैं वो उसका साइज़ भी छोटा होता जाएगा। वैसे तो देखिए नॉर्मल है hibiscus जो है गर्मियों में उसके फूलों का साइज़ थोड़ा छोटा हो जाता है, लेकिन अगर मिट्टी बार बार ड्राई होगी तो साइज़ भी छोटा होता रहेगा, पत्तियां पीली होंगी, प्लांट धीरे धीरे कमज़ोर होने लगेगा। तो आप प्लांट की जो मिट्टी है उसको कोशिश करिए मॉइस्ट रखने की। तो मेरे ये बड़े बड़े गमलों में तो मुझे डेली डेली पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो मैं वही जो हूँ एक दिन से थोड़ा अधिक समय कर देती हूँ, तब मैं पानी डालती हूँ।
लिक्विड फर्टिलाइज़र की भी दोस्तों बात करें तो मैं इसमें कई तरीके के लिक्विड फर्टिलाइज़र डालती हूँ। मैं एक चीज़ में विश्वास नहीं करती हूँ, इससे दोस्तों प्लांट में सभी तरीके के न्यूट्रिएंट्स मिलते रहते हैं। कभी इसमें मैं वर्मी कंपोस्ट का लिक्विड फर्टिलाइज़र डालती हूँ, कभी मैं केले के छिलके का डालती हूँ, इवन मैंने प्याज के छिलके का भी डाला है। जब जैसा मुझे सुविधा रहती है मैं बना लेती हूँ। और इन फर्टिलाइज़र में थोड़ी सी मात्रा में मैं सरसों की खली भी डाल देती हूँ। तो ये फर्टिलाइज़र मैं बिना भूले हर हफ्ते अपने hibiscus gudhal के प्लांट में देते हैं। इसके अलावा दोस्तों देखिए मल्चिंग तो ज़रूरी है ही प्लांट में, लेकिन उस उस मल्चिंग हटा करके समय समय पर प्लांट की थोड़ी बहुत गुड़ाई भी कर दीजिए। गुड़ाई कर देने से कभी अगर रूट बाउंड हो भी रहा है तो थोड़ी बहुत ऊपर की जड़ें भी टूट जाती हैं, साथ में हवा वगैरह भी अंदर जाती है, जिससे कि जड़ों का ग्रोथ और अच्छी होती है। और गुड़ाई करने के बाद इस तरीके से ढक दीजिए अपना। पानी तो हम ऐसे ही ऊपर से डालते हैं और इससे पानी भी जो है थोड़ा सा कम मतलब खर्चा होता है, इवोपरेशन कम होता है। तो आप ध्यान रखो इसको कि गुड़ाई भी जो है, गुड़ाई तो मैं देखिए फिफ्टीन डेज़ में करती हूँ, लेकिन लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं कोशिश करती हूँ कि हर हफ्ते दे दें जब मेरे प्लांट flowering स्टेज में हैं। क्योंकि देखिए जो भी हम खुद ये वाला देखिए, ये इसमें तो हमें ज़्यादा डालना पड़ता है क्योंकि इसमें पोर्चुलाका भी नेचुरल मल्चिंग कर रहा है। तो इसलिए अगर आपको लगातार फूल डालना है तो आप परमानेंट प्लांट है hibiscus, तो इसमें आप लगातार flowering टाइम पर डालते रहिए लिक्विड फर्टिलाइज़र। इसके अलावा एक टिप और है कि hibiscus में देखिए मिली बग्स बहुत ज़्यादा लगते हैं, फिट्स भी बहुत लगते हैं। तो वैसे तो आप इसको नीम ऑयल से भी कर सकते हैं, हटा सकते हैं, मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखा है उसका। इसके अलावा आप जो है डिश वॉश लिक्विड भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हम दोस्तों बिल्कुल सिंपल तरीका है, पानी की तेज़ धार मार करके अपना ये मिलीबग्स वगैरह हटा देते हैं। hibiscus के प्लांट में ये है, जैसे ही सीज़न चेंज होता है तो फ्रेंड्स बहुत तेज़ी से मिलीबग्स वगैरह लगते हैं, तो ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को। इस वाले में भी ये था मिलीबग्स लगे थे तो अभी मैंने कुछ दिन पहले ही हटाए हैं, तो देखिए कली भी कमज़ोर पड़ जाती है। बहुत लोग कहते हैं ना कलियां गिरने लग गई हैं, इसीलिए छोटे छोटे कीड़े लगते हैं। वो कीड़े जो है कहीं ना कहीं रस जो होता है ना कली से खींचते रहते हैं और कलियां कमज़ोर पड़ जाती हैं। वैसे इस पर हमने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है। तो इस तरीके से आप ट्रीटमेंट करते रहिए प्लांट की ग्रोथ के लिए। दोस्तों कोई भी ऐसा नहीं है कि कोई सिंगल एक चीज़ ज़रूरी होती है, बल्कि प्लांट की ग्रोथ ओवरऑल केयर पर डिपेंड करती है। तो ऐसे ही आप केयर करते रहो, आपका भी hibiscus अच्छे से flowering करेगा। वीडियो पसंद आया हो तो थम्स अप दे के जाना। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।